पिछली क्लास हम लोगों ने जो की थी उसमें बेसिकली हम लोग Chemical Reactivity पे बातचीत कर रहे थे कि P block elements में जो आपका ग्रुप नंबर पंद्रह होता है, ग्रुप नंबर सोलह होता है, ग्रुप नंबर सत्रह होता है, ग्रुप नंबर अठारह होता है, ये कैसी कैसी Chemical Reactivity शो करते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास में भी हम लोग Chemical Reactivity वाला ही टॉपिक कंटिन्यू करेंगे, बट आज का हमारा टारगेट ये है कि अगर आपके पास ग्रुप नंबर पंद्रह है, सोलह है, सत्रह है, अठारह है, तो अगर आप इनको Oxygen के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं तो उनकी रिएक्टिविटी का क्या तरीका है या फिर क्या उनका नेचर है या क्या गेम वहाँ पर चल रहा है। तो पहली बात, किसी भी एलिमेंट को अगर आप Oxygen के साथ रिएक्ट करवाते हैं और Oxygen के साथ रिएक्ट करवा कर अगर आप वहाँ पर लेट्स से कुछ नया कंपाउंड बनाते हैं, तो जो भी नया कंपाउंड वहाँ पर बनता है, पहली बात उसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्साइड्स कहते हैं। ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्साइड्स कहते हैं। जैसे कल की क्लास में हम लोगों की क्या बातचीत हुई थी कि जो भी कंपाउंड बनता है हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके उसको हम लोग हाइड्राइड्स कहते थे। तो आज हम लोग क्या पढ़ रहे हैं कि कोई भी कंपाउंड अगर Oxygen के साथ रिएक्ट करने की वजह से बना है तो उस पर्टिकुलर कंपाउंड को हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्साइड्स कहते हैं। वो पर्टिकुलर कंपाउंड क्या कहलाता है, ऑक्साइड्स कहलाता है। Is it clear? ठीक है, तो अभी हमको एक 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 करके जो ग्रुप्स हैं वो किस तरीके से ऑक्साइड्स बनाते हैं उस पर डिस्कशन करना है। देखो, तो सबसे पहले मैं ग्रुप नंबर अठारह की बातचीत करूँ और ग्रुप नंबर अठारह की बातचीत करके उसके टॉपिक को मैं ख़त्म भी कर देती हूँ। जैसा कि हमने कल डिस्कशन क्या किया था, जो ग्रुप नंबर अठारह होता है वो हाइड्राइड्स नहीं बनाता है ना। हमारा कल ये डिस्कशन ऑलरेडी हो चुका है कि ग्रुप नंबर अठारह जो होता है वो हाइड्राइड्स नहीं बनाता है, वो हाइड्रोजन के साथ उसके एलिमेंट्स रिएक्ट नहीं करते हैं। तो आज अगर हम ग्रुप नंबर अट्ठारह की बात करें तो आपका जो ग्रुप नंबर अट्ठारह है इसके जो एलिमेंट्स होते हैं वो नॉर्मल टेम्परेचर पर ऑक्साइड्स नहीं बनाते। ठीक है, नॉर्मल टेम्परेचर पर इजीली वो ऑक्साइड्स का फॉर्मेशन नहीं करते, ऑक्साइड्स का फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं होता है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। यानी कि चलो कम से कम हमारे सर से एक टेंशन तो हटी कि हमें हेलोजेंस के ऑक्साइड्स नहीं पढ़ने, क्योंकि ग्रुप नंबर सोलह का भी पढ़ना है, सत्रह का भी पढ़ना है, पंद्रह का भी पढ़ना है, इतना पढ़ना है, तो उसमें कम से कम ये टेंशन तो हटी कि हाँ चलो अच्छी बात है, ग्रुप नंबर अट्ठारह के ऑक्साइड्स मुझको नहीं पढ़ने, हमें ऑक्साइड से पंद्रह, सोलह और सत्रह के पढ़ने।
और उसमें भी तुम्हारे लिए गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ इस प्रकार से कि जैसा कल की क्लास में हमारा डिस्कशन चला था ना कि डाउन the group जाने पे थर्मल स्टेबिलिटी का वो, थर्मल स्टेबिलिटी का ये वगैरह वगैरह, है ना, ये सारा हमारा कल की क्लास में डिस्कशन चला था। एसिडिक नेचर का ये, रिड्यूसिंग नेचर का वो, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, है ना, enthalpy of formation, enthalpy of dissociation. आज हमको वो सारे डिस्कशन करने ही नहीं है। बहुत ही शॉर्ट सा टॉपिक है, लिमिटेड इंफॉर्मेशन है और लिमिटेड इंफॉर्मेशन के बाद ये टॉपिक खत्म हो जाएगा। कल के जैसा ज़्यादा डिटेल एनालिसिस वाला ये टॉपिक ही नहीं है। ओके, चलो शुरू करते हैं। ग्रुप नंबर 16 के सबसे पहले तो आपको एलिमेंट्स पता होने चाहिए, ठीक है। जैसे ग्रुप नंबर 16 के एलिमेंट्स कौन-कौन से होते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम Oxygen ऑनवर्ड्स, ठीक है। अगर मैं Oxygen ऑनवर्ड्स बात करूँ तो उसके बाद आता है सल्फर, उसके बाद आता है सेलेनियम, उसके बाद आता है टेलीरियम और उसके बाद आता है पोलोनियम। मेरे हिसाब से तो चीज़ें अभी तक तुम लोगों को याद ही हो गई होंगी, ठीक है। अच्छा, अब जब इस ग्रुप नंबर 16 के लोगों को ऑक्साइड बनाने का मौका मिलता है, जब इस ग्रुप नंबर के 16 के एलिमेंट्स को ऑक्साइड बनाने का मौका मिलता है, तो ये एलिमेंट्स बेसिकली दो टाइप के ऑक्साइड्स बनाते हैं, ठीक है। ये एलिमेंट्स बेसिकली कितने टाइप के ऑक्साइड्स बनाते हैं? दो। जैसे ये पर्टिकुलर एलिमेंट्स Oxygen के साथ रिएक्ट करते हैं, ठीक है, और Oxygen के साथ रिएक्ट करके ये लोग बनाते हैं आपका ई ओ थ्री टाइप के ऑक्साइड्स। ई ओ थ्री मतलब यानी कि उसमें तीन Oxygen आपको देखने को मिलेंगे और एक एलिमेंट, है ना। ई का मतलब एलिमेंट होता है बेसिकली, ई का मतलब क्या होता है? एलिमेंट। या फिर आपको ये भी देखने को मिल सकता है कि यही एलिमेंट्स, ठीक है, यही एलिमेंट्स आप लोगों के क्या कर रहे हैं, Oxygen के साथ रिएक्ट कर रहे हैं और Oxygen के साथ रिएक्ट करके ये ई ओ टू टाइप के ऑक्साइड्स फॉर्म कर रहे हैं। तो ग्रुप नंबर 16 के जो एलिमेंट्स होते हैं, ये ग्रुप नंबर 16 के एलिमेंट्स दो टाइप के ऑक्साइड्स बनाते हैं। एक को हम कहते हैं ई ओ टू टाइप के ऑक्साइड्स और एक को हम लोग कहते हैं ई ओ थ्री टाइप के ऑक्साइड्स, ठीक है। ई ओ टू और दूसरा होता है ई ओ थ्री। जब ई ओ टू टाइप के ऑक्साइड्स बनते हैं, जब ई ओ टू टाइप के ऑक्साइड्स बनते हैं तो उस ई ओ टू टाइप के ऑक्साइड्स में जो आपका ई होता है, इस ई की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो होती है प्लस चार। और जब ई ओ थ्री टाइप के ऑक्साइड्स बनते हैं तब ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे ई की कितनी होती है, उस पर्टिकुलर एलिमेंट की कितनी होती है, प्लस छः, ठीक है, प्लस छः। जनरली हो सकता है एक आधी कुछ एक्सेप्शंस आपको मिल जाए, बट जनरली वाले टर्म को मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो दो टाइप के यहाँ पे आपको ऑक्साइड्स पढ़ने हैं, क्या ये चीज़ क्लियर है? ओके, अब इस हिसाब से तुम मुझको खुद सोचो और बताओ कि अगर मुझे ई की जगह एस रखना हो, अगर मुझे ई की जगह क्या रखना हो, अगर मुझे ई की जगह एस रखना हो तो जो पहला ऑक्साइड मुझे मिलेगा उसका नाम होगा SO2, जो नेक्स्ट ऑक्साइड मुझे मिलेगा उसका नाम होगा SeO2, उसके बाद जो मुझे एक और ऑक्साइड मिलेगा उसका नाम होगा TeO2, और उसके बाद जो मुझे एक और ऑक्साइड मिलेगा उसका नाम होगा POO2। But जैसा कि मैं इससे पहले भी बता चुकी हूँ, पोलोनियम एक रेडियो एक्टिव स्पीशीज़ होती है, तो जनरली हम रेडियो एक्टिव स्पीशीज़ की पढ़ाई नहीं करते हैं, ठीक है। जनरली हम लोग रेडियो एक्टिव स्पीशीज़ की जो पढ़ाई होती है वो नहीं करते। डन। अच्छा चलो ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है। अगर मैं EO3 type के ऑक्साइड्स बनाने की बात करूँ तो इमेजिन करिए ई की जगह एस रख रहे हैं, तो ई की जगह जब एस रख रहे हैं तो बन जाना है उसने SO3। जब ई की जगह आप एस ई रख रहे हो तो उसने बन जाना है SeO3। जब आप ई की जगह टी ई रख रहे हो तो आपके वहाँ बन जाना है कितना, TeO3। क्या बना लेना है उसने, TeO3, ठीक है। ये ऑक्साइड्स आपको यहाँ पर अपने सिलेबस बुक में पढ़ने का है, बराबर। अच्छा, EO3 के ऑक्साइड्स में Oxygen Oxygen के साथ कंबाइन हो रहा है, मतलब जैसे मैं क्या करा रही हूँ, ऐसी को मैं O2 के साथ, एक मिनट रुको, ठीक है, हाँ मैं क्या बता रही, एक मिनट एक मिनट, हाँ क्या बातचीत चल रही है हम लोगों की कि EO3 type के ऑक्साइड्स। अब जैसे S के साथ मैंने O2 को कंबाइन कर दिया है ना, और SO3 बना लिया, तो तुम्हें ऐसा लग रहा होगा कि मैम OO3 जैसा भी कुछ बनना चाहिए, यानी कि बेसिकली O4 बनना चाहिए, है ना। OO3, जैसे O3 वैसे का वैसे ही, और उसके सामने मैंने एक और O लगा दिया तो OO3 यानी कि O4 जैसा कुछ बनना चाहिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, यानी कि EO3 में O4 जैसी कोई भी चीज़ नहीं होती। अच्छा, क्या EO2 type के ऑक्साइड्स में ऐसी कोई चीज़ होती है? बिल्कुल होती है। ई की जगह हमने रखा O और O2 वैसे का वैसे, यानी कि OO2 type. तो OO2 type को हम लोग बेसिकली क्या कहते हैं, इसको हम लोग O3 कहते हैं, ओजोन, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, ओजोन। इसके बारे में अलग से डिटेल स्ट्रक्चर, डिटेल एनालिसिस हम करेंगे, बट इस टाइप के ग्रुप नंबर 16 दो टाइप के ऑक्साइड्स बनाता है। ये ग्रुप नंबर 16 इस तरीके से दो टाइप के ऑक्साइड्स बनाता है। अब आपको इसमें से कौन-कौन से ऑक्साइड्स पढ़ने हैं और कौन-कौन से ऑक्साइड्स आपको नहीं पढ़ने हैं।
ठीक है, तो हम लोग अगर कुछ पढ़ेंगे तो हम SO2 को पढ़ेंगे, हम ओजोन को पढ़ेंगे और हम SO3 को पढ़ेंगे। बाकी ऑक्साइड्स हम अपने सिलेबस में पढ़ने वाले ही नहीं है। आगे की क्लासेस में मैं SO2 भी पढ़ाऊंगी, SO3 भी पढ़ाऊंगी, O3 भी पढ़ाऊंगी, ठीक है। इन ऑक्साइड्स को हम पढ़ेंगे डिटेल, इनकी केमिकल रिएक्शंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन ऑक्साइड से आगे जाके क्या-क्या बनाया जाता है, ठीक है, ये सब बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसीलिए सिर्फ इन्हीं ऑक्साइड्स को पढ़ा जाता है, ठीक है, इसीलिए इन्हीं ऑक्साइड्स को सिर्फ क्या किया जाता है, पढ़ा जाता है। बाकी के ऑक्साइड्स वगैरह हमारे ट्वेल्थ के सिलेबस में नहीं है, हम लोगों को ये वाली चीज़ नहीं पढ़नी है। अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे पूरी दुनिया जानती है कि जो SO2 होता है, SO2 कौन है बताओ? SO2 आप लोगों की एक गैस है, ठीक है। O3 ये कौन है? ये भी एक गैस है। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं SeO2 की, ठीक है, अगर मैं किसकी बात करूं SeO2 की, तो ये जो आपकी महान SeO2 है, ये महान SeO2 की फिजिकल स्टेट क्या है? सॉलिड। और इन दोनों की फिजिकल स्टेट क्या है? गैस। यानी कि ग्रुप 16 में जब आप EO2 type का ऑक्साइड बनाते हो तो इस EO2 type के ऑक्साइड में आपको ये याद रखना है उन लोगों की फिजिकल स्टेट, ठीक है, इन लोगों की फिजिकल स्टेट। वैसे जनरली जब हम छोटे बच्चे होते हैं, जनरली जब हम छोटे बच्चे होते हैं, छोटे बच्चों को ये चीज़ सिखाई जाती है कि मेटल्स के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो होते हैं किस तरीके के, बेसिक नेचर के। और छोटे बच्चों को ये सिखाया जाता है कि जो नॉन मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो किस तरीके के होते हैं, वो होते हैं एसिडिक नेचर के। लेकिन क्या ये चीज़ ऑलवेज ट्रू है? मतलब मेटल के ऑक्साइड्स हमेशा बेसिक नेचर के होंगे और नॉन मेटल के ऑक्साइड्स हमेशा एसिडिक नेचर के होंगे, क्या ये ट्रू है? नहीं, ये चीज़ हमेशा ट्रू नहीं होती है ना। अगर आपका ये मानना है कि ऑक्साइड्स जो होंगे नॉन मेटल के वो हमेशा हमेशा कैसे होंगे, आप लोगों के किस नेचर के होंगे, वो आप लोगों के एसिडिक, तो ऐसा नहीं है। उनमें कुछ ऑक्साइड्स बेसिक नेचर के भी होते हैं, उनमें कुछ ऑक्साइड्स बेसिक नेचर के ही होते हैं। बट राइट now हम लोगों को ये याद रखना है, चाहे आप EO2 type का ऑक्साइड पढ़ें या चाहे आप EO3 type का ऑक्साइड पढ़ें, यहाँ पर ये दोनों ही ऑक्साइड्स कैसे नेचर के होंगे, एसिडिक नेचर के होंगे। कैसे नेचर के होंगे, एसिडिक। इतनी सी बात थी ऑक्साइड्स के बारे में ग्रुप नंबर 16 के, जो हमारा डिस्कशन हो चुका है। हाँ, अब इसमें थोड़ा सा एक डिस्कशन और करना है। वो डिस्कशन क्या है, देखो इतना अगर कोई तुमसे पूछेगा, कॉमन सेंस लगाकर लेट्स से अगर कोई तुमसे पूछेगा SO2, SeO2 और TeO2, डाउन द ग्रुप जाने पर आप हमको बताइए कि इन तीनों में से सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड आपको कहाँ देखने को मिल रहा है। तो जैसा कल की क्लास में हमारा एकदम डिटेल्ड डिस्कशन हुआ है, उस डिटेल्ड डिस्कशन के हिसाब से मुझको ऐसा लगता है, ठीक है, उस डिटेल्ड डिस्कशन के हिसाब से मुझको ऐसा लगता है कि तुमको शायद ये तो पता होगा कि आप जितना नीचे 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 जाते हैं, बॉन्ड उतना ही कमज़ोर होता जाता है। यानी कि सबसे कमज़ोर बॉन्ड बोलो किसका होगा, सबसे कमज़ोर बॉन्ड बोलो किसका होगा, सबसे कमज़ोर बॉन्ड होने वाला है आप लोगों के टी ई ओ टू का, है ना। सबसे कमज़ोर बॉन्ड किसका हो जाएगा, टी ई ओ टू का। इस बात से तो एग्री करते हो? अच्छा हाँ ठीक है, बिल्कुल इस बात से तो हम एग्री करते हैं। अच्छा तो अभी इस हिसाब से अगर टी ई ओ टू का सबसे कमज़ोर बॉन्ड है तो मुझको एक बात बताओ, ठीक है, मेरे को एक बात बताओ कि आप जैसे जैसे नीचे जाओगे उतने आसानी से आप लोगों का बॉन्ड क्या होगा, टूट जाएगा। अगर बॉन्ड उतनी आसानी से टूट गया, अगर बॉन्ड उतनी आसानी से टूट गया तो Oxygen आसानी से भाग जाएगा, है ना। जैसे हमारा डिस्कशन क्या चल रहा है, हमारा डिस्कशन ये चल रहा है कि अगर मैं आपको एस ओ टू दे देती हूँ, एस ई ओ टू देती हूँ, T E O O two देती हूँ, तो हम सब जानते हैं कि इन सब में सबसे कमज़ोर बॉन्ड अगर कोई होगा तो सबसे कमज़ोर बॉन्ड कौन होगा, टी ई ओ टू का, बॉन्ड स्ट्रेंथ के हिसाब से। अगर वो सबसे कमज़ोर है तो सबसे आसानी से कौन टूटेगा, सबसे आसानी से वही टूटेगा। यानी कि अगर मैं पूछूँ कि कौन जल्दी टूट जाएगा, ब्रेक ब्रेक ब्रेक, तो सबसे आसानी से कौन ब्रेक होगा, सबसे आसानी से ब्रेक होता है T E O two, easily break. अगर मैं ब्रेक की बात करूँ तो सबसे आसानी से कौन ब्रेक होगा, टी ई ओ टू। और अगर ये ब्रेक हो गया तो ब्रेक होने के बाद ये अपने अंदर से क्या करेगा, ये Oxygen को रिलीज कर देगा कि जाओ Oxygen जाओ। अब थोड़ा सा कॉमन सेंस का इस्तेमाल करिए और थोड़े से कॉमन सेंस को इस्तेमाल करके ये सोच के देखिए कि जब कोई स्पीशीज़ अपने अंदर से Oxygen दे देती है तो Oxygen दे देने वाली स्पीशीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, Oxygen दे देने वाली स्पीशीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि अरे भाई तू तो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। याद करो रेडॉक्स में और दसवीं कक्षा में पढ़ा था ना कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट किसे कहते हैं, बताओ। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट उस पर्टिकुलर प्राणी को कहा जाता है जो Oxygen देता है दूसरों को, ठीक है, जो दूसरों को क्या देता है, Oxygen देता है। अब क्योंकि ये रिलीज कर रहा है O2 को ईजिली, यानी कि मैं ये कह सकती हूँ, यानी कि मैं ये कह सकती हूँ कि ये जो आप लोगों का, ठीक है, ये जो आप लोगों का क्या कहते हैं, टी ई ओ टू है, ये दूसरों को Oxygen दे रहा है, O2 दे रहा है, ठीक है, ये O2 क्या कर रहा है, दे रहा है, ये O2 दे रहा है दूसरों को।
और क्योंकि ये O2 दे रहा है दूसरों को, इसीलिए इसको कहा जाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, कि आपके ग्रुप नंबर 16 में जो सबसे बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो कौन है? TeO2। कौन है? TeO2। ये एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। कौन है ये? एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ये क्या है? एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। और क्योंकि SO2, ठीक है, क्योंकि SO2 Oxygen नहीं देना चाहता, क्यों नहीं देना चाहता? क्योंकि वहाँ बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है। तो बेसिकली SO2 जो होता है ये एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं है, बल्कि ये एक रिड्यूसिंग एजेंट है। ठीक है, ये एक रिड्यूसिंग एजेंट है। तो अगर मैं ग्रुप नंबर 16 के ऑक्साइड्स के बारे में बात करती हूँ तो ग्रुप नंबर 16 के ऑक्साइड्स में जो TeO2 होता है ये एक बहुत ही अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ठीक है, इसकी ऑक्सीडेशन करने की जो एबिलिटी है वो बहुत ही प्यारी है। ठीक है, इसकी ऑक्सीडेशन करने की जो एबिलिटी है वो बहुत ही प्यारी है। और उससे कमज़ोर कौन सी, किसकी एबिलिटी है? उससे कमज़ोर एबिलिटी किसकी है? उससे कमज़ोर एबिलिटी है सिलीनियम की। ठीक है, और उस सबसे भी कमज़ोर किसकी है? उससे भी कमज़ोर किसकी है? उससे भी कमज़ोर है आपके SO2 की। ठीक है, उससे भी कमज़ोर किसकी है? SO2 की, बराबर। उससे भी कमज़ोर किसकी है? SO2 की। तो अगर आप ग्रुप नंबर 16 के ऑक्साइड्स पढ़ रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि वहाँ पर जो सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो है TeO2, और उसके बाद जो SeO2 है वो उससे कमज़ोर, और SO2 उससे कमज़ोर, बल्कि SO2 तो इतना ज़्यादा कमज़ोर है, इतना ज़्यादा कमज़ोर है कि वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के जैसे तक बिहेव नहीं करता, वो एक रिड्यूसिंग एजेंट के जैसे बिहेव करता है। सोचो इतना कमज़ोर है वो, इतना ज़्यादा कमज़ोर है कि वो रिड्यूसिंग एजेंट के जैसे बिहेव ही नहीं करता, सॉरी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के जैसे बिहेव ही नहीं करता, और किसके जैसे बिहेव करता है? रिड्यूसिंग एजेंट। तो कल को हो सकता है पेपर में कल को तुमको चीज़ें अरेंज करने को आ जाए कि SO2, SeO2, TeO2 इनको उनके ऑक्सीडाइजिंग नेचर के हिसाब से अरेंज करिए। तो आपको पता होना चाहिए कि सबसे अच्छा TeO2 है और SO2 सबसे वर्स्ट है। ठीक है, SO2 क्या है आप लोगों का सबसे वर्स्ट है। ये थे ग्रुप नंबर 16 के ऑक्साइड्स, और बस इतना ही पढ़ना है ग्रुप नंबर 16 के ऑक्साइड्स के बारे में, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। फिर अगर कि तुम्हारे दिमाग में डाउट आ रहा होगा कि मैडम स्टेबिलिटी के बारे में नहीं पढ़ाएँगे क्या आप, आप बॉन्ड डिसोसिएशन के बारे में नहीं पढ़ाएँगे क्या? तो देखो आपको कल डिटेल में पढ़ाया ना, है ना, आपको कल डिटेल में पढ़ाया है। अच्छा, तो अगर आपको कल डिटेल में पढ़ा दिया है तो इसका मतलब वही सारे रूल्स आप यहाँ आज लगा सकते हो। जितना नीचे नीचे जाओगे, ठीक है, ध्यान रखना, जितना नीचे नीचे जाओगे उतना आप लोगों का क्या होगा, उतना आप लोगों का क्या होगा, आपका बॉन्ड स्ट्रेंथ कमजोर होगा। जितना नीचे नीचे जाओगे बॉन्ड एनर्जी उतनी ही क्या लगेगी, कम लगेगी, ठीक है। जितना नीचे नीचे जाओगे स्टेबिलिटी उतनी ही क्या होगी, कम होगी। तो बेसिकली कल जो तुमको पूरे के पूरे रूल्स बताए वो सारे के सारे रूल्स तुम्हारे आज भी वैलिड हैं, ठीक है। वो सारे के सारे रूल्स तुम्हारे आज भी क्या हैं, वैलिड हैं, ये बात का ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, ग्रुप नंबर 16 के ऑक्साइड्स हो गए। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट पे मूव करते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट जो है हमारे डिस्कशन का वो है ग्रुप नंबर 17 के ऑक्साइड्स। तो ग्रुप नंबर 17 के ऑक्साइड्स पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ग्रुप नंबर 17 में कौन-कौन से एलिमेंट्स आते हैं, ठीक है। तो अगर हम ग्रुप नंबर 17 की बातचीत करें तो ग्रुप नंबर 17 यानी कि हेलोजेंस को कहा जाता है। वहाँ पे फ्लोरीन आता है, क्लोरीन आता है, ब्रोमीन आता है, आयोडीन आता है और रेडियो एक्टिव एस्टेटाइन भी आता है, है ना, ये भी आता है। खैर ठीक है, चलो इसके बारे में आ जाते हैं डिस्कशन करने। तो चार एलिमेंट्स मैंने ले लिए, फ्लोरीन, एक ले लिया क्लोरीन, एक ले लिया ब्रोमीन और एक ले लिया आयोडीन। तो देखो अगर मैं फ्लोरीन के बारे में बात करूं तो फ्लोरीन के बारे में एक ही पॉइंट एक इंसान को पता होना चाहिए। अगर फ्लोरीन का हम किसी भी तरीके से Oxygen के साथ कॉम्बिनेशन कर लेते हैं, ठीक है, अगर फ्लोरीन को मैं किसी भी तरीके से Oxygen के साथ कंबाइन कर भी लेती हूँ तो जो भी ऑक्साइड बनाएगा वो बेसिकली वो ऑक्साइड अनस्टेबल होते हैं, ठीक है, रूम टेम्परेचर में, ठीक है, unstable oxides at the rate room temperature, जिसको मैं आर टी लिख रही हूँ, ठीक है, अनस्टेबल होते हैं। इनके सिर्फ आपको दो ही ऑक्साइड्स पढ़ने होते हैं। फ्लोरीन के सिलेबस में आपको सिर्फ दो ही ऑक्साइड्स पढ़ने होते हैं। एक पढ़ना होता है ओ एफ टू को और दूसरे को पढ़ना होता है ओ टू एफ टू को, बस। वैसे ये खुद अनस्टेबल होता है, ऐसा नहीं है कि ये O, O two F two कोई बहुत ही स्टेबल है, ये भी अनस्टेबल होते हैं, लेकिन, लेकिन ये फिर भी ठीक है काफ़ी हद तक बाकियों के कंपेयर में, है ना, बाकियों के कंपेयर में फिर भी ठीक है, बाकियों के कंपेयर में फिर भी ठीक है। क्या पढ़ेंगे इसको डिटेल में। अब बचता है क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो जैसा कि हमारी प्रीवियस डिस्कशन हुआ था, जो बेचारा फ्लोरीन होता है ना, फ्लोरीन के पास क्योंकि वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होते, इस बेचारे के पास सिर्फ एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट होती है और वो होती है माइनस वन। माइनस मतलब एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी पॉसिबल है। बट जो क्लोरीन होते हैं, ब्रोमीन होते हैं, आयोडीन होते हैं, ये वो शैतान के नाना नानी है जिनकी ऑक्सीडेशन स्टेट वन से लेकर सेवन तक होती है। अब क्योंकि इनके पास इतनी सारी ऑक्सीडेशन स्टेट्स होती है, so therefore they form many compounds. ये बहुत सारे अलग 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 प्रकार के क्या बना सकते हैं, कंपाउंड्स बना सकते हैं, जो कि बेचारा हमारा फ्लोरीन नहीं बना पाता है, हमारा फ्लोरीन नहीं बना पाता है। इसीलिए क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन के आपको बहुत सारे ऑक्साइड्स देखने को मिलेंगे, लेकिन फ्लोरीन का आपको ऑक्साइड देखने को नहीं मिलता, ठीक है, बराबर आपको उसका ऑक्साइड देखने को नहीं मिलते, बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। जो दो ही हमको पढ़ने, एक पढ़ना है ओ एफ टू और एक पढ़ना है O two F two. Chlorine bromine में आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर क्लोरीन के ऑक्साइड में आपको देखने को मिलेगा सी एल टू ओ, ठीक है, एक देखने को मिलेगा सी एल ओ टू, एक देखने को मिल जाएगा C L two O six, एक देखने को मिल जाएगा C L two O seven. इस तरीके के ऑक्साइड्स पढ़ने को मिलेंगे, ठीक है। ब्रोमीन के ऑक्साइड्स में अगर हम आ जाते हैं तो ब्रोमीन के ऑक्साइड्स में देखने को मिलेगा बी are to ओ, फिर देखने को मिलेगा बी आर ओ टू, और उसके बाद क्या देखने को मिल जाएगा, बी आर ओ थ्री देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगर नीचे आ जाओ आयोडीन के ऑक्साइड्स में, तो आयोडीन के ऑक्साइड्स में आपको देखने को मिलता है I two O four, I two O five, ठीक है, और आई टू ओ सेवन। अब ध्यान से सुनो, इस पर्टिकुलर टॉपिक से सवाल आपको कैसे कैसे फ्रेम करके मिल सकते हैं, ठीक है। इस पर्टिकुलर टॉपिक से आपको कैसे कैसे सवाल फ्रेम करके मिल सकते हैं। देखो ये जो मैंने अलग-अलग ऑक्साइड्स बताए, इन ऑक्साइड से देखो आपको सवाल कैसे मिलेंगे। हो सकता है कल को आपसे वो ये पूछ ले, फलाना ऑक्साइड का फॉर्मूला लिख कर दे दे और आपसे पूछे कि बताइए यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी, ठीक है, ये आपसे वो पर्टिकुलर चीज़ पूछ ले। तो इसीलिए आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते आनी चाहिए कि अच्छा अगर मुझसे ऑक्सीडेशन स्टेट पूछता है तो मैं ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल सकता हूँ, ठीक है। दूसरी चीज़ जो आपसे केमिकल बॉन्डिंग का कंसेप्ट पूछ सकता है, आपसे ये पूछ सकता है कि वहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन कितनी है, मतलब एस पी थ्री है, एस पी टू है वगैरह वगैरह टाइप की चीज़। या फिर इस तरीके का कुछ पूछ लेगा कि उन ऑक्साइड्स को आप अरेंज करिए, ठीक है, रुको रुको, डिपेंडिंग कि उनके पास कितने सिग्मा और कितने पाई बॉन्ड्स हैं। तो जिस इंसान को स्ट्रक्चर बनाना आता है, जिस इंसान को स्ट्रक्चर बनाना आता है वो इन सारे क्वेश्चंस का आंसर देगा। कल को स्ट्रक्चर के बेसिस पे कोई क्वेश्चन पूछ लेगा, स्ट्रक्चर वाइज कोई क्वेश्चन पूछ लेगा, तो अगर स्ट्रक्चर वाइज कोई क्वेश्चन पूछ लिया तो जवाब देते आना चाहिए। तो ऑक्सीडेशन स्टेट अगर निकालती आती है तो सारा काम बन जाएगा, अगर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते नहीं आती तो चीज़ें ना बनेंगी, ठीक है, फिर चीज़ें ना बनेंगी। और ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना तुमको आता है, एक लगे तो मैं करके दिखा देती हूँ। जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी निकालनी है, क्लोरीन की निकालनी है, Oxygen की नहीं। आपको इन सारे क्वेश्चंस में ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते वक्त ये ध्यान में रखना है कि क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है और Oxygen की माइनस टू लेकर चलना है, ये आपको ध्यान में रखना है। जैसे अगर मैं सी एल ओ टू की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालूं तो क्योंकि वहाँ पे सिर्फ एक क्लोरीन है तो इसको एक्स लेंगे, और एक Oxygen की माइनस टू होती है। अब क्योंकि वहाँ दो Oxygen है तो माइनस फोर होगी। सो बेसिकली वहाँ से सी एल ओ टू में जो क्लोरीन है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आई प्लस फोर। आपके पास अगर सी एल ओ टू होता तो भी आप यही लॉजिक यूज़ करते क्या, मतलब बाजू वाला, क्योंकि वहाँ दो क्लोरीन है, एक क्लोरीन को हम लोग क्या लेते हैं, एक क्लोरीन को हम लोग क्या लेते हैं, एक क्लोरीन को एक्स, तो दो क्लोरीन को टू एक्स, बाजू में एक Oxygen है यानी कि माइनस टू, सो देयरफॉर यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन। कि सी एल टू ओ में जो आपका क्लोरीन है, ठीक है, वो पर्टिकुलर क्लोरीन आप लोगों के पास कितना है, वो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है। वो पर आ, कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में है, आपके प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है। ये सारी चीज़ें आपको पूछी जा सकती हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पूछी जा सकती हैं। उसके अलावा आपको C L two O seven में पूछ लेगा तो ये भी आसान है। कैसे, टू एक्स माइनस चौदह equal to zero, so x की वैल्यू प्लस सेवन। अच्छा, ऐसा क्लोरीन का आपको कोई कंपाउंड नहीं दिखेगा जिस कंपाउंड की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन से ज़्यादा है। ब्रोमीन, क्लोरीन, आयोडीन, इन सभी लोगों की जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट होती है ना, वो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है, प्लस सेवन होती है, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखना, ये तो मैंने खैर पीरियोडिसिटी में भी पढ़ाया है कि जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है किसी भी ऑक्साइड की, जब मैं I think electronegativity वाला एक टॉपिक होता है उसकी जब मैं एप्लीकेशंस पढ़ा रही थी तो उसकी एप्लीकेशंस पढ़ाते वक्त मैंने बताया है कि किसी भी ऑक्साइड की एसिडिक स्ट्रेंथ, ठीक है, एसिडिक स्ट्रेंथ उसके ऑक्सीडेशन नंबर पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, यानी कि जितना ज़्यादा उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी वो पर्टिकुलर कंपाउंड उतना ही ज़्यादा क्या हो जाएगा आप लोगों का एसिडिक। जैसे कल को क्वेश्चन आ सकता है कि आप अरेंज करिए, किस चीज़ को अरेंज करिए, सी एल टू ओ को, सी एल ओ टू को, C L two O two six को, C L two O seven को, ठीक है, in terms of acidic strength. तो आप एसिडिक स्ट्रेंथ के टर्म्स में अरेंज करिए, ठीक है, या फिर हो सकता है पी के के टर्म्स में अरेंज करिए। तो ऐसे में फिर इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, आपको सिर्फ ये देखना है कि किसका ऑक्सीडेशन नंबर ज़्यादा है। तो अभी अभी मैंने ऊपर ऑक्सीडेशन स्टेट तुमको कैलकुलेट करके बताई है। सी एल टू ओ में ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन है क्लोरीन का, इसमें प्लस फोर है। इसमें अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो इसमें प्लस आपका कितना आता है, छः आता है, इसमें प्लस सात आता है। तो मैक्सिमम आपका एसिडिक कौन होगा, C L two O seven, उससे कम acidic C L two O six, उससे कम acidic C L O two, उससे कम acidic C L two O. ये एसिडिक स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग। और अगर पी के ए के अकॉर्डिंग करना है, अगर पी के ए के अकॉर्डिंग करना है तो पी के ए के अकॉर्डिंग करने के लिए आप क्या करो, आप पी के ए के अकॉर्डिंग करने के लिए जो आपने ऊपर ऑर्डर लिखा है ना, उस ऑर्डर को आप बस रिवर्स कर दो, खत्म। ठीक है, क्योंकि पी के ए का ऑर्डर और एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर एक दूसरे के इनवर्सली होता है, इसीलिए। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है क्लोरीन के ऑक्साइड्स, कल को हो सकता है ब्रोमीन के ऑक्साइड्स की एसिडिक स्ट्रेंथ आपको पूछ ली जाए। ठीक है, कल को किसकी एसिडिक स्ट्रेंथ पूछ ली जाए, ब्रोमीन के ऑक्साइड्स की। तो ध्यान रखना, अगर ब्रोमीन के ऑक्साइड्स की भी एसिडिक स्ट्रेंथ पूछी जाती है तो उसको निकालने का तरीका भी वही है जो मैंने ऊपर बताया है ना, यूनिवर्सल तरीका है, ऐसा नहीं कि नीचे आने पे उसके लिए अलग तरीका, ऊपर आने पे उसके लिए अलग तरीका। तो उसी सेम तरीके को अगर तुम कैलकुलेट करोगे तो बी are to O की ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी यहाँ से one, B R O two की ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी चार, ठीक है, ये इस तरीके से। और बी आर ओ थ्री की ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी बोलो कितनी, छः। ये इस तरीके का काम चलेगा इन लोगों का। डन। अच्छा, वैसे ही आप लोगों को नीचे भी पूछा जा सकता है, ये आई टू ओ फोर में ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, ये कल को ऐसा पूछ लिया। आई टू ओ फाइव में कितनी है, आई टू ओ सेवन में कितनी है। या एक और होता है इसका, एक और कंपाउंड इसका पॉसिबल है, बहुत सारे कंपाउंड देखो पॉसिबल होते हैं। ठीक है, आई फोर ओ नाइन भी एक कंपाउंड होता है, आई फोर ओ नाइन, इसमें भी पूछ लेगा। बल्कि ऐसा एक एमसीक्यू क्रिएट करके आ गया, the oxidation state of iodine in this compound and this compound is, बताइए कितना कितना। कल को ऐसा पूछ लिया, फिर क्या करेंगे बताओ। तो इसीलिए आपको टेक्निक पता होनी चाहिए। अब अगर कोई इंसान टेक्निक के अकॉर्डिंग चलेगा ना, तो टेक्निक के अकॉर्डिंग चलने पर एक बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। कैसे मैडम नुकसान, सुनो। अगर मैं टेक्निक के वाया जाऊँ तो टेक्निक के वाया जाने से अगर कोई मुझसे आई टू ओ फोर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने को कहता है तो टेक्निक वाले इंसान के अकॉर्डिंग तो ये आएगा two x minus eight equal to zero, x बराबर चार। बट ये वाली चीज़ गलत है। जब मैं रेडॉक्स पढ़ा रही थी तो रेडॉक्स को पढ़ाते वक्त भी मैंने कई बार ये तुमको बताया था कि एक्चुअली ये जो टेक्निक्स हैं ये कई जगह फेल हो जाती हैं, तो उन जगहों पे हमको स्ट्रक्चर पता होने चाहिए। तो हमेशा एक स्टूडेंट के दिमाग में बातचीत आती है कि अरे अगर स्ट्रक्चर हम इतने सारे कंपाउंड्स का हम कैसे याद रखेंगे। तो आपको जब ये P block, S block, D block पढ़ते हो ना, यही वो मौके होते हैं जब आपको ये स्ट्रक्चर्स याद रखने पड़ते हैं। ठीक है, जैसे आई टू ओ फोर की अगर मैं बात करूं, अगर लेट से मैं एग्जामिनर होती मुझे पेपर लेट से फ्रेम करना है, मैं कभी भी सवाल आप लोगों की एग्जैक्ट लैंग्वेज में उठाकर तो देती ही नहीं। मैं कैसे उसमें सवाल पूछ लेती, एकदम छोटे-छोटे सवाल पूछती हूँ। Oxidation number of I two O four is इतना, ऑप्शन दे दिया, खत्म। तो पढ़ने वाले इंसान को क्या लगेगा, अरे वाह करके आई टू ओ फोर का ऑक्सीडेशन नंबर पूछा है, लो अब भी बताते हैं। वो इस तरीके से कैलकुलेशन करेगा और मर जाएगा। क्यों? क्योंकि ये गलत है। अगर आपको आई टू ओ फोर का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर इस तरीके से निकाला जाता है, क्योंकि I two O four basically इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। उसके आई टू का एक आयोडीन रहता है, वो बॉन्ड बनाता है एक दूसरे आयोडीन के साथ, और वो दूसरा वाला आयोडीन बेसिकली ऐसे तीन बॉन्ड्स बनाता है Oxygen के साथ, यानी कि वो इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, आई आई ओ थ्री के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो जिन लोगों ने भी ऑक्सीडेशन स्टेट स्ट्रक्चर के वाया निकालना सीखा है इलेवेंथ क्लास के रेडॉक्स वाले चैप्टर में, उस इंसान को ये चीज़ पता होगी, अच्छे से पता होगी, एकदम कूट कूट के पता होगी कि स्ट्रक्चर से जब हम निकालते हैं तो हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखते हैं, है ना। जब हम स्ट्रक्चर से निकालते हैं तब हम क्या देखते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखते हैं कि किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, ये सारी चीज़ हम देखते हैं। खैर बराबर, और स्ट्रक्चर वाइज निकालते हैं। अगर स्ट्रक्चर वाइज निकालोगे तो सुनो अभी ध्यान से, अगर स्ट्रक्चर वाइज निकालने जाओगे तो इस particular I two O four का जो करेक्ट ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा वो आएगा कितना, तीन। ठीक है, वो कितना आ जाना है आपका, तीन। इसीलिए पता होना बहुत ज़रूरी है। जिन लोगों को स्ट्रक्चर वाइज निकालना आता है मैं उनकी बात कर रही हूँ। अब जिनको नहीं आता है वो लोग अपना थोड़ा स्ट्रक्चर से कैसे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं वो चीज़ सीखें। फिलहाल में शॉर्ट में मैं इस चीज़ को रिकॉल करा देती हूँ कि ये चीज़ कैसे होगी। ये इस आयोडीन ने बाजू वाले Oxygen के साथ दो बॉन्ड बनाए। कौन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है? Oxygen. तो Oxygen पे आएगा माइनस टू, इस आयोडीन पे आएगा प्लस टू। इसी सेम Oxygen ने नीचे वाले आयो Oxygen के साथ भी दो बॉन्ड बनाए, तो इस पे आएगा माइनस टू, इस पे एक और प्लस टू। इसी आयोडीन ने नीचे वाले Oxygen के साथ भी क्या बनाए, दो बॉन्ड बनाए, राइट। तो ऐसे में इस पे क्या आ जाएगा माइनस टू, और इस पे क्या आ जाएगा एक और प्लस टू। इसी आयोडीन ने बाजू वाले एक और आयोडीन के साथ बॉन्ड बनाए, है ना, एक और आयोडीन के साथ बॉन्ड बनाए। तो जब दो सेम एटम्स के बीच में बॉन्ड बनता है तो उसमें किसी पे कुछ नहीं मिलता, दोनों को जीरो जीरो मिलता है। तो इनडायरेक्टली अब मैं पूछूँ कि पहले वाले आयोडीन का टोटल कितना हुआ, तो तुम बोलोगे पहले वाले आयोडीन का टोटल हुआ प्लस सिक्स। मैं पूछूँगी दूसरे वाले आयोडीन का टोटल कितना हुआ, तुम बोलोगे मैडम जीरो। तो अगर मैं बोलूँगी टोटल कितना हुआ तो तुम बोलोगे मैडम टोटल होता है जीरो प्लस सिक्स।
है ना, कर लेना भाई, उतनी मैथ्स तो तुमको आती है। और टोटल कितने आयोडीन है, दो आयोडीन है तो डिवाइड बाई टू, इसे कहते हैं एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट का कंसेप्ट। तो इस तरीके से आई टू ओ फोर के अंदर जो ऑक्सीडेशन स्टेट निकल के आती है वो कितनी आती है, वो आती है आपकी प्लस तीन। ठीक है, ये कहानी है इसकी। ठीक है, ये इसकी कहानी है। ऐसे इसमें काम करना होता है हमको, ये तरीका है इसके काम करने का। अगर तुम सोचोगे कि नॉर्मल जो तरीका है उससे कर लें, नॉर्मल तरीकों से पूरे सी एल वालों का आएगा, बी आर वालों का आएगा, बट ये जो आयोडीन वाले लोग होते हैं ना, ये थोड़ा सा नखरा खा के बैठे होते हैं। आ हम लोग नहीं देंगे इतनी आसानी से, आ हम लोग नहीं देंगे इतनी आसानी से, ये उनके नखरे चलते हैं। इसीलिए इसके बारे में जानकारी होना आवश्यक थी। खैर, वैसे ही अगर मैं आई फोर ओ नाइन की बात करूँ तो इसकी भी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे प्लस थ्री होती है। ज़्यादा कंपाउंड्स तो देखो तुम्हारे सिलेबस में है नहीं, जो छोटे मोटे कंपाउंड्स हैं उनके जो आपके बुक में जिनके बारे में लिखा है उनके बारे में आप लोगों को क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए कि उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, क्या है, ठीक है, कैसे निकाली जा रही है। जैसे I two O five, I two five वाला जो एक कंपाउंड है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। मैं बताती हूँ क्यों ये इंपॉर्टेंट है, पहले ऑक्सीडेशन स्टेट पढ़ा के खत्म कर दो, बताती हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसकी तो भैया ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे पहले आनी चाहिए, बट ये <clears throat> नॉर्मल तरीकों से निकाल लो इसको, इसका स्ट्रक्चर वाला कोई टेंशन नहीं है, नॉर्मल तरीकों से निकालोगे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी प्लस पाँच। तो एक्चुअली एग्जामिनर जे डबल ई वगैरह के सवालों में क्या करता है, यही करता है, आई टू ओ फोर का ऑक्सीडेशन स्टेट पूछ लेगा जो नॉर्मल तरीकों से नहीं निकाला पाता, उसके लिए स्ट्रक्चर का पता होना ज़रूरी है, वो यही कर लेगा, ठीक है, वो यही हरकत कर लेगा। तो जिसको स्ट्रक्चर नहीं पता है उसके तो दिक्कत आ जाएगी, है ना, और जिसको स्ट्रक्चर नहीं पता है उसके लिए तकलीफ। इसीलिए क्या होता है, हम लोगों के सवाल कई बार गलत हो जाते हैं। तो जब भी कोई भी टेक्स्ट बुक को आप पढ़ो, उस टेक्स्ट बुक को पढ़ते वक्त अगर कोई फॉर्मूला आपके बाजू में वहाँ पे पढ़ के आ गया है तो उस पर्टिकुलर फॉर्मूले का स्ट्रक्चर, उसके हाइब्रिडाइजेशन, उसका ऑक्सीडेशन नंबर, ये सारी चीज़ें अपने दिमाग में उसके लिए निकालने की तरीके को स्टोर कर लिया करो। इससे क्या होगा, जब वो पर्टिकुलर चीज़ आपके सामने पेपर में आएगी तब आपका पोपट नहीं होगा, ठीक है। अब जैसे ही आई टू ओ सेवन है, अगर आई टू ओ सेवन के बारे में हम बात करें तो देखो आई टू ओ सेवन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का दिखता है। एक आयोडीन तीन इस तरीके के बॉन्ड्स बना लेता है, हाँ, फिर उसके बाद बीच में एक Oxygen होता है, फिर वो दूसरे आयोडीन से कनेक्टेड होता है और इस तरीके से देखो ये बनाता है। ये होता है आई टू ओ सेवन का स्ट्रक्चर, ये होता है आई टू ओ सेवन का स्ट्रक्चर। अब इस आई टू ओ सेवन के स्ट्रक्चर में अब कोई तुमसे अगर ये कह दे कि जाओ जाके आप ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट करो, तो देखो इस पे, इस Oxygen पे प्लस टू आएगा, प्लस टू आएगा, प्लस टू आएगा, ठीक है, और साथ ही साथ में एक प्लस वन भी आएगा, क्योंकि इस आई और इस Oxygen के बीच में एक सिंगल बॉन्ड है, इस वजह से, ठीक है, इस वजह से, राइट। अच्छा ठीक है, अब यहाँ पर ये जो particular I two O seven आपको दिया है, वैसे ये वाला जो आई है इस पे भी प्लस टू आएगा, प्लस टू आएगा, प्लस टू आएगा, प्लस टू आएगा और प्लस वन आएगा। सो टोटल अगर मैं पूछूँ टोटल कितना आ रहा है, टोटल, टोटल, तो टोटल की अगर बातचीत करें तो यहाँ पे टोटल आ रहा है आपका कितना, छः और सात सात चौदह, चौदह डिवाइडेड बाय दो करेंगे क्योंकि दो ही आयोडीन है, तो answer will be what, answer will be seven. तो अगर तुम नॉर्मल तरीके से करते तो नॉर्मल तरीके से भी देखो सेवन ही आता, तो नॉर्मल तरीके से भी सेवन आ रहा है, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग भी सेवन आ रहा है। बट जो आई टू ओ फोर है ना वो थोड़ा सा बदमाश है, वो particular I two O four क्या करता है, आप लोगों का स्ट्रक्चर के थ्रू आता है, ठीक है। वो पर्टिकुलर चीज़ कैसी आती है, स्ट्रक्चर के थ्रू आती है। तो आई टू ओ सेवन का कितना आ जाएगा, प्लस सेवन। कल को तुमसे इस तरीके का क्वेश्चन पूछ लेगा कि बताइए आई टू ओ सेवन में टोटल कितने सिग्मा बॉन्ड्स हैं, तो जिस इंसान को स्ट्रक्चर बनाना आता है वो काउंट करेगा, ये एक सिग्मा, ये दूसरा सिग्मा, ये तीसरा सिग्मा, ये चौथा सिग्मा, ये पांचवा सिग्मा, ये छठवां, ये सातवां, आठवां, वो लिख देगा एट सिग्मा, ठीक है, वो इस तरीके से लिख देगा एट सिग्मा। बट जिस बेचारे लड़के या लड़की को स्ट्रक्चर बनाना नहीं आता वो क्या करेगा, इसलिए जब भी कोई कंपाउंड देखो उस कंपाउंड का स्ट्रक्चर बनाना आना चाहिए, ठीक है, उसका स्ट्रक्चर बनाना आना चाहिए, राइट, ये बात ध्यान रखना। खैर, और वैसे ही यहाँ पाई पूछ लेगा तो पाई देखो, ये पाई, एक पाई, दो पाई, तीन पाई, चार पाई, पाँच पाई, छः पाई हो गए। लोन पेयर पूछ सकता है तो पता होना चाहिए एक Oxygen के ऊपर दो लोन पेयर्स होते हैं, और आयोडीन के ऊपर तो खैर यहाँ पे लोन पेयर्स है नहीं। तो इस तरीके की बेसिक केमिस्ट्री आ जाएगी पूछने के लिए, है ना, इस तरीके की बेसिक केमिस्ट्री आपको पूछने को आ सकती है। अच्छा, आई फोर ओ नाइन के बारे में मैं तुम्हें एक चीज़ बताती हूँ। I four O nine plus three की ऑक्सीडेशन स्टेट भी शो करता है और प्लस नाइन वाली भी शो करता है, ये ध्यान रखना। आई फोर ओ नाइन जो होता है, ये महान आई फोर ओ नाइन आप लोगों की प्लस थ्री भी शो करता है और प्लस फाइव भी, बट अगर ऑप्शन में आए तो थोड़ा प्लस थ्री को इंपॉर्टेंस देना। खैर, अभी हम लोगों की बातचीत चल रही थी कि आई टू ओ फाइव बड़ा इंपॉर्टेंट है, आई टू ओ फाइव बड़ा इंपॉर्टेंट है। भैया क्यों है I two O five important, जरा उसका पोस्टमार्टम करते हैं कि क्यों आई टू ओ फाइव को इतनी इज्जत दी गई है। तो देखो, अगर आई टू ओ फाइव की अगर हम बात करें तो आई टू ओ फाइव एक बहुत ही अच्छा very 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 good oxidising agent है, बहुत ही प्यारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है।
बहुत ही प्यारा। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब जो दूसरों को, ठीक है, जो दूसरों को क्या करता है, दूसरों को ये Oxygen दे देता है, ठीक है, ये दूसरों को Oxygen देता है और बेचारा खुद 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 ये क्या हो जाता है, रिड्यूस होता है, खुद ये क्या होता है, रिड्यू, खुद का रिडक्शन कर लेता है। तो मैडम इसमें क्या है, तो ऊपर में आपका T, T E O two भी कर रहा था, तो आपको अभी यहाँ पे, अ, आई टू ओ फाइव से इतना प्यार क्यों आ रहा है? इसकी रिएक्शन की वजह से मुझे इससे बहुत प्यार आ रहा है। वो इसीलिए क्योंकि ये आई टू ओ फाइव अगर गलती से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के संपर्क में आ गया, अगर ये I two O five carbon monoxide gas के संपर्क में आ गया तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड को ऑक्सीडाइज करता है। देखो यहाँ पे कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस टू। कार्बन की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो सकती है, प्लस चार। तो ये सीओ को कन्वर्ट कर देता है भाई सी ओ टू में, ये खास बात है। और आई टू ओ फाइव खुद कन्वर्ट हो जाता है आई टू में, आई टू मतलब आयोडीन में, ठीक है, आई टू मतलब आयोडीन में, खुद को किसमें कन्वर्ट कर लेता है, आयोडीन में कन्वर्ट कर लेता है, ठीक है। ये इसकी बहुत अच्छी स्पेशलिटी है, बहुत प्यारी स्पेशलिटी है इसकी। आई टू ओ फाइव के अगर स्ट्रक्चर की बात करूँ तो स्ट्रक्चर भी मैं तुमको ड्रॉ करके दे देती हूँ, कैसा दिखेगा देखो। आयोडीन, ये दो आयोडीन, दोनों आयोडीन ने क्या किए होंगे, दो दो Oxygen का इक्वल इक्वल बंटवारा किया होगा और बीच में इस तरीके का एक सिंगल बॉन्ड बना लिया होगा, ठीक है, ये इस तरीके से। यहाँ पे जब आयोडीन था तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी थी, प्लस पाँच। जब वो आई टू में कन्वर्ट हो गया तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो गई, ज़ीरो। उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो गई, ज़ीरो, ठीक है। जब कार्बन था तो कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी थी, प्लस टू। जब कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो गई, प्लस चार। कल को हो सकता है जे डबल ई वाले लोग इस तरीके का सवाल पूछ लें कि when I two O five reacts with carbon monoxide then what is the change in oxidation number. Oxidation number में कितने का चेंज आएगा कार्बन के। तो आप देखो पहले उसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू था, अब उसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो गया, प्लस चार हो गया, यानी कि इसमें चेंज कितने का आया, चेंज यहाँ पर आया दो का। और अगर थोड़ा सा भी इलेवेंथ क्लास का रेडॉक्स पढ़कर बैठे हो तो ये चीज़ पता होगी, इसी चेंज को केमिस्ट्री की भाषा में वैलेंसी फैक्टर कहते हैं। तो कल को ये पूछा जा सकता है कि आई टू ओ फाइव और सी ओ की रिएक्शन में बताइए कार्बन का वैलेंसी फैक्टर कितना है। सेम यही आर्ग्यूमेंट यहाँ पे भी की जा सकती है कि बताइए यहाँ वैलेंसी फैक्टर कितना है। तो खैर यहाँ पे वैलेंसी फैक्टर है पाँच, तो इसका मतलब वैलेंसी फैक्टर निकालना आना चाहिए। अगर कोई इंसान भूल चुका है वैलेंसी फैक्टर निकालना तो जाके रिवाइज कर सकता है। इसके अलावा इससे इस टाइप के सवाल भी पूछे जा सकते हैं कि यहाँ पे किसका रिडक्शन हुआ, तो बोलो रिडक्शन किसका हुआ। जब आप टेंथ में थे आपको इस टाइप के सवाल थे ना, किसका रिडक्शन हुआ, किसका ऑक्सीडेशन हुआ, कौन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, कौन रिड्यूसिंग एजेंट। तो रिडक्शन किसका हुआ? रिडक्शन बेचारे आई टू ओ फाइव का हुआ, तभी तो उसको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। ध्यान रखना जिसका रिडक्शन होता है वही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी होता है, ठीक है। ध्यान रखना जिसका रिडक्शन होता है वही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी कहलाता है, ठीक है। अच्छा, और कोई यहाँ पे ये पूछ सकता है कि किसका ऑक्सीडेशन हुआ, तो कार्बन मोनोऑक्साइड का ऑक्सीडेशन हुआ, तो वो खुद क्या है, एक रिड्यूसिंग एजेंट है। इस तरीके के सवाल आ सकते हैं ऑप्शंस में। अच्छा, अब पता है इसकी ये, ये जो पर्टिकुलर चीज़ होती है ना, इसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन ये होती है कि मतलब मान लेते हैं आपको किसी जगह पता लगाना है कि इस पर्टिकुलर जगह पर कितनी कार्बन मोनोऑक्साइड है, या फिर आपको अगर ये पता लगाना है, ठीक है, कि जो आपके पास टेस्ट ट्यूब है उस टेस्ट ट्यूब के अंदर से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकल रही है, कितनी अमाउंट की कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकल रही है, ये पता लगाना है। या फिर आपको ये पता लगाना है कि जो गैस निकल रही है वो सही में कार्बन मोनोऑक्साइड है कि नहीं है। तो बेसिकली कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के एस्टिमेशन के लिए ये particular I two O five use होता है। जैसे आपने बचपन में पढ़ा होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड को अगर पता लगाना है कि किसी भी टेस्ट ट्यूब से जो गैस निकल रही है वो कार्बन मोनोऑक्साइड है कि क्या है, तो आप क्या बोलोगे कि वो उसको लाइम वाटर से पास करो, मिल्की मिल्की हो जाएगी। अगर मिल्की मिल्की हो गई तो हम कहेंगे कि हाँ वहाँ से एक सी ओ टू गैस बाहर निकली, बराबर। तो वैसे ही आई टू ओ फाइव को आप सी ओ से रिएक्ट कराते हो, ठीक है, और उनकी रिएक्शन में एक बहुत ही प्यारा आपको कलर चेंज देखने को मिलता है, ठीक है। उस कलर चेंज से हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि अच्छा ये जो गैस है ज़रूर ये कौन सी है, सी ओ है। देखो मैं इसका तुम्हें एक यूट्यूब वीडियो दिखाती हूँ, एक मिनट, हिस्ट्री मैंने निकाल के तो रखा था, खैर ये देखो
Acid gives different reduction products depending on its acids.
दो मिनट, इसका साउंड मैं कम कर देती हूँ, ठीक है, एक minute, ये देखो किस तरीके से कलर चेंज दिख रहा है, दिख रहा है, ठीक है।
Iodic acid. When heated to 300 degrees Celsius, it decomposes into elemental iodine and
ये, ये इस तरीके का कलर चेंज आपको दिखता है, तो आप आराम से पहचान सकते हो करके, ठीक है, कि आई टू ओ फाइव एक कार्बन मोनोऑक्साइड का क्या है, डिटेक्टर है। ये कलर चेंज आपको दिखता है, है ना।
monoxide at room temperature, forming elemental
बस खैर यूट्यूब वीडियो में आप खुद भी सर्च करना, आपको भी मिल जाएगी ये पर्टिकुलर रिएक्शन, तो आप वहाँ बैठ के सुकून से देख सकते हो। ये कहानी होती है आई टू ओ फाइव की। खैर हमने बहुत बातचीत कर दी इसके बारे में। अच्छा, ओ एफ टू और ओ टू एफ टू के बारे में तो कोई बातचीत हुई नहीं है, उनके बारे में भी थोड़ा बातचीत कर लेते हैं। तो देखो ओ एफ टू और ओ टू एफ टू के बारे में मेरे को ज़्यादा नहीं बोलना है, बहुत ही कम।
पहला, उनके ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में कमेंट करना है। दूसरा, उनके स्ट्रक्चर के बारे में कमेंट करना है। तो ये Oxygen है, इससे इस तरीके से दो फ्लोरीन जुड़े हुए होते हैं, यहाँ पे लोन पेयर होता है, हाइब्रिडाइजेशन sp3 होती है, इसको कहते हैं वी शेप, ठीक है, इसकी जो शेप होती है वो वी शेप होती है और ज्योमेट्री होती है इसकी टेट्राहेड्रल। जिन लोगों ने बेसिक केमिकल बॉन्डिंग पढ़ी है उनको ये बात समझ रही होगी। O two F two की अगर मैं बात करूँ तो ओ टू एफ टू कुछ इस तरीके का दिखता है, ये इस तरीके का ऐसा दिखता है ओ टू एफ टू। जहाँ पे भी दुनिया में तुम्हें Oxygen Oxygen बॉन्ड दिख जाए, दुनिया में अगर कहीं पे भी तुमको Oxygen Oxygen बॉन्ड दिख जाए तो उसको कहते हैं पर ऑक्सी लिंकेज। उसे क्या कहते हैं? पर ऑक्सी लिंकेज, ठीक है। तो यहाँ पे पर ऑक्सी लिंकेज होता है। अगर मैं ऑक्सीडेशन नंबर पे बात करूँ तो यहाँ पे Oxygen का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू नहीं होता। मैंने पढ़ाते वक्त भी बताया था कि जब जब Oxygen फ्लोरीन के साथ अटैच्ड होता है तब फ्लोरीन के साथ अटैच्ड होने की वजह से उसका ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू नहीं होता। आपको स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना पड़ेगा, आपको स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करना पड़ेगा। जैसे Oxygen और फ्लोरीन के बीच में यहाँ पर एक सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, Oxygen और फ्लोरीन के बीच में क्योंकि एक बॉन्ड बन रहा है और फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो फ्लोरीन पे माइनस वन आएगा, Oxygen पे प्लस वन आएगा। सिमिलरली इस Oxygen और इस फ्लोरीन के बीच में भी एक सिग्मा बॉन्ड बन रहा है और फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो फ्लोरीन पे माइनस वन आएगा और इस फ्लोरीन की वजह से इस पे प्लस वन आएगा, यानी कि उस Oxygen पे टोटल कितना चार्ज आया प्लस टू, तो प्लस टू ही उस Oxygen की क्या है, ऑक्सीडेशन स्टेट है। सेम यही आर्ग्यूमेंट अगर मैं यहाँ करूँ तो अगर इस आर्ग्यूमेंट को मैं यहाँ करती हूँ तो Oxygen और फ्लोरीन के बीच में फ्लोरीन पे माइनस वन आएगा, Oxygen पे प्लस वन आएगा। लेकिन क्योंकि यहाँ पर ये Oxygen इस Oxygen के साथ बना रहा है बॉन्ड और दो सेम लोग जब आपस में बॉन्ड बनाते हैं तो दोनों पे सिर्फ जीरो जीरो का चार्ज आता है। तो ओवरऑल यहाँ पे ओ टू एफ टू में Oxygen की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हुई, यहाँ पे हुई आपकी प्लस वन। इस वाले Oxygen की भी प्लस वन और इस बाजू वाले की भी प्लस वन, क्योंकि इस फ्लोरीन की वजह से उस पर भी तो प्लस वन आएगा। ऐसे निकालते एक Oxygen की प्लस वन और ओ एफ टू में दो Oxygen है तो उनमें से <clears throat> जो ओ एफ टू वाला Oxygen है उसके एक Oxygen का कितना है आपका प्लस टू है, माइनस टू नहीं है, ध्यान रखना माइनस टू नहीं है, ठीक है, ये माइनस टू नहीं है। अब ये जो ओ टू एफ टू होता है, ठीक है, ये जो ओ टू एफ टू होता है इसको बेसिकली हम लोग कहते हैं फ्लोरिनेटिंग एजेंट, ठीक है, जैसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एक वर्ड होता है, इसे कहते हैं हम लोग फ्लोरिनेटिंग एजेंट, इसे कहते हैं फ्लो ठीक है, इसे कहते हैं फ्लोरिनेटिंग एजेंट। क्यों इसे फ्लोरिनेटिंग एजेंट कहते हैं? क्योंकि ये बेसिकली किसी दूसरे को, ठीक है, ये किसी दूसरे को क्या करता है, फ्लोरीन देता है। क्योंकि ये किसी दूसरे को क्या देता है, फ्लोरीन देता है। ये बहुत ही आसानी से टूट जाता है और बहुत ही आसानी से टूटने के बाद ये क्या करता है, किसी दूसरे को फ्लोरीन दे देता है। इसीलिए, ठीक है, हम लोग क्या कहते हैं इसको, फ्लोरिनेटिंग एजेंट कहते हैं। क्या ये बात क्लियर है? अब इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ है, एनसीईआरटी में भी लिखा है और शायद आपकी टेक्स्ट बुक में भी लिखा होगा यूज़। इसका यूज़ ये है कि जो हमारी न्यूक्लियर रिएक्शंस होती हैं, उन न्यूक्लियर रिएक्शंस में जो न्यूक्लियर फ्यूल होता है, उस न्यूक्लियर फ्यूल में होता है प्लूटोनियम। ठीक है, उस न्यूक्लियर फ्यूल में क्या होता है, प्लूटोनियम। प्लूटोनियम का सिंबल होता है पीयू। आप चाहते हो कि उस प्लूटोनियम को आप रिमूव करो। अब मैं प्लूटोनियम को कैसे रिमूव करूं, ये हम लोगों के पास क्वेश्चन रहता है। तो एक्चुअली हम लोग क्या करते हैं, उस न्यूक्लियर फ्यूल के अंदर, न्यूक्लियर फ्यूल के अंदर हम लोग डाल देते हैं ओ टू एफ टू। तो न्यूक्लियर फ्यूल के अंदर जैसा कि तुम जानते हो प्लूटोनियम रहेगा। तो बेसिकली होता क्या है, न्यूक्लियर फ्यूल के अंदर जो भी प्लूटोनियम होता है, ये ओ टू एफ टू अपना फ्लोरीन, अपना फ्लोरीन उस प्लूटोनियम को देता है और plutonium P U F six के फॉर्म में क्या हो जाता है, then we remove it. हम उसको क्या कर लें, बहुत ही आसानी से रिमूव कर लेते हैं। तो इसीलिए इसको फ्लोरिनेटिंग एजेंट कहते हैं, क्योंकि ये अपना फ्लोरीन किसी और को देता है। और दूसरी चीज़, देता तो देता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है कि न्यूक्लियर फ्यूल के अंदर से प्लूटोनियम को कैसे निकालें, इसका ये क्वेश्चन मार्क। तीसरी और आखिरी, मतलब बेसिकली लास्ट चीज़ इस हेलोजन फैमिली की वो ये कि फ्लोरीन के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो तो हाईली अनस्टेबल होते ही हैं, उसमें तो भैया कोई डाउट नहीं है। फ्लोरीन के ऑक्साइड्स हाईली अनस्टेबल होते हैं। जो बाकी के ऑक्साइड्स है, क्लोरीन के, ब्रोमीन के, आयोडीन के, क्या ये भी अनस्टेबल होते हैं? बिल्कुल, ये भी अनस्टेबल होते हैं। बट इन सारे ऑक्साइड्स में अगर कोई आपसे पूछे, अगर कोई आपसे पूछे कि सबसे ज़्यादा स्टेबल ऑक्साइड्स किसके हैं, तो यहाँ पे एक एक्सेप्शन आता है, यहाँ पे एक एक्सेप्शन आता है और ये पर्टिकुलर चीज़ आपको याद रखनी है कि आयोडीन के ऑक्साइड्स सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं, उसके बाद क्लोरीन के ऑक्साइड्स स्टेबल होते हैं और सबसे लीस्ट स्टेबल होते हैं ब्रोमीन के ऑक्साइड्स। ऐसा क्यों हुआ, ये क्यों आपके लिए जानना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आयोडीन के बारे में कहा जाता है कि हाईली स्टेबल, इसके जो ऑक्साइड्स होते हैं हाईली स्टेबल ऑक्साइड्स हैं। और अगर आप बुक वगैरह रीड करोगे तो बुक की रीडिंग में आपको कुछ जगहों पे ये छोटा मोटा रीज़न भी देखने को कभी कभार मिल जाता है कि क्योंकि फजान्स रूल याद है, फजान्स रूल हम पढ़ते हैं, है ना, फजान्स रूल पढ़ते हैं हम लोग बराबर। तो उसके हिसाब से लोग ये कहते हैं कई बार कि जो आई टू आई और ओ के बीच में जो बॉन्ड बनेगा उसमें आई का क्योंकि साइज बहुत बड़ा रहेगा, है ना, आयोडीन का साइज बहुत ही लार्ज रहेगा, साइज बड़ा होने की वजह से, ठीक है, साइज बड़ा होने की वजह से उसकी जो पोलराइजेबिलिटी है वो पोलराइजेबिलिटी भी क्या होगी, हाई रहेगी। तो इसके लिए लोग कहते हैं कि उनका जो ऑक्साइड है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होता है, बराबर, वो क्या होता है, स्टेबल होता है। अच्छा, ये रीज़न। और अगर क्लोरीन की बात करें, ठीक है, क्लोरीन की बात करें तो बेसिकली क्लोरीन के इसमें ये लोग ये कहते हैं कि वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है, बुक्स वगैरह में लिखा रहता है, लोग क्या कहते हैं, वैकेंट डी ऑर्बिटल्स होते हैं। वैसे तो vacant D orbitals madam bromine के पास भी होते हैं, भैया होते होंगे, बट स्टिल अभी हम तो वैकेंट डी ऑर्बिटल्स होते हैं और ये मल्टीपल बॉन्ड क्या करता है, फॉर्म कर लेता है, मतलब बैक बॉन्डिंग जैसी कुछ चीज़, इसलिए वो स्टेबल होता है। लेकिन ब्रोमीन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में, ठीक है, कुछ ऐसा हो जाता है कि ना ही उसकी पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा होती है और ना ही वो बैक बॉन्डिंग वगैरह कुछ कर पाता है, इसीलिए बेचारे ब्रोमीन को सबसे लीस्ट स्टेबल मिला है। ये एक एक्सेप्शन है। नहीं तो हम लोगों को कैसा लगता है कि आयोडीन अगर सबसे हाईली स्टेबल है तो उसके बाद नंबर किसका आना चाहिए, उसके बाद नंबर तो ब्रोमीन का आना चाहिए, बट ये यहाँ पे नंबर किसका आ गया, क्लोरीन का आ गया। तो ये याद रखना। और एक डेटा और है जो आपको शायद टेंथ क्लास से ही मालूम हो, नहीं मालूम है तो अभी सुन लो। जो सी एल ओ टू होता है, इस सी एल ओ टू का, ओ टू का आपको यूज़ पता होना चाहिए। ये ब्लीचिंग एजेंट है, बस इतना याद रखो, ठीक है। ठीक है, ये क्या है, ब्लीचिंग एजेंट है। ये क्या है, ब्लीचिंग एजेंट है, बराबर। ये कौन है, ब्लीचिंग एजेंट, डन, ध्यान रखना। ये कौन है, एक ब्लीचिंग एजेंट। ब्लीचिंग एजेंट पता है तुम लोगों को क्या होता है, ब्लीच, कपड़ों की ब्लीच की जाती है, कागज़ों की ब्लीच की जाती है। खैर कई ऐसे मेकअप कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स आते हैं जिनमें हम लोग क्या करते हैं, चेहरों का भी ब्लीच कर लेते हैं, राइट। तो वो एक ब्लीचिंग एजेंट है। तो ग्रुप नंबर सत्रह यहाँ पे हमारा ख़त्म होता है। अब शुरू होता है ग्रुप नंबर पंद्रह, ठीक है। अब ग्रुप नंबर पंद्रह तो खैर महाराष्ट्र के बोर्ड एग्जाम्स का सिलेबस नहीं है, तो if somebody wants to ignore वो इग्नोर कर सकता है, वो अपना पार्ट से सी एल ओ टू तक पढ़कर कान बंद करके सो जाए। ग्रुप नंबर पंद्रह के यदि हम एलिमेंट्स का बात करें तो ग्रुप नंबर पंद्रह के जो एलिमेंट्स हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, बिस्मथ, सॉरी एंटीमनी, और उसके बाद आता है बिस्मथ। ये लोग क्या ऑक्साइड्स बनाते हैं? अरे भाई हाँ, इनके ऑक्साइड्स तो बहुत ही फेमस हैं और इनके ऑक्साइड्स के जो स्ट्रक्चर हैं वो तो उनसे ज़्यादा फेमस है। मतलब इनके ऑक्साइड्स के स्ट्रक्चर सीधा सीधा पेपर में पूछ लिए जाते हैं। ड्रॉ फलाना स्ट्रक्चर, ड्रॉ ढिमकाना स्ट्रक्चर, इतने इतने ज़्यादा ये इनके ऑक्साइड्स क्या हैं, फेमस हैं। जैसे ग्रुप नंबर 16 के ऑक्साइड्स दो टाइप के बनते थे, एक E O O, E O two type के और एक बनते थे ई ओ थ्री टाइप के। तो ग्रुप नंबर 15 के ऑक्साइड्स दो टाइप के बनते हैं, ठीक है। एक आपका बन जाता है E two O three type का oxide, E two O three type का ऑक्साइड, और दूसरा अगर मान के चलें ये रिएक्शन करते हैं Oxygen के साथ, तो दूसरा प्रकार का ऑक्साइड जो ये बनाते हैं वो बनाते हैं E two O five type का ऑक्साइड, ठीक है, E two O five type का ऑक्साइड, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा, ठीक है, उसके अलावा एक और सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी जो आपको ध्यान रखनी है, यूजुअली हम लोग इसको इग्नोर कर देते हैं, नाइट्रोजन और फास्फोरस, अगर आपने इनके ऑक्साइड्स क्रिएट किए, मतलब N two O five, N two O, इस टाइप का अगर आपने कुछ क्रिएट किया, तो ये जो ऑक्साइड्स होंगे ये एसिडिक होंगे नेचर में। अच्छा ठीक है, बट अगर उसी ग्रुप के नीचे के एलिमेंट्स के पास तुम आ जाओ, नीचे के एलिमेंट्स कौन होते हैं, आर्सेनिक और एक होता है एंटीमनी, तो इन दोनों के अगर आपने ऑक्साइड्स तैयार किए तो ये ऑक्साइड्स एम्फोटेरिक होंगे, ठीक है। एम्फोटेरिक मतलब एसिडिक नेचर वाले भी और बेसिक नेचर दोनों, दोनों के साथ रिएक्ट करने वाले। खैर, और अगर बिस्मथ की बात करते हैं, बिस्मथ एक टिपिकल एलिमेंट है, मैंने पहली क्लास में बताया था, इसका जो ऑक्साइड होता है ये बेसिक होता है, मतलब इनडायरेक्टली ग्रुप नंबर 15 में आपको तीनों प्रकार के ऑक्साइड देखने को मिलते हैं, आपको एसिडिक भी देखने को मिलता है, आपको एम्फोटेरिक भी देखने को मिलता है और आप लोगों को बेसिक ऑक्साइड्स भी देखने को मिलते हैं। खैर, नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स ही आपको पढ़ने होते हैं आपके सिलेबस में, फास्फोरस के ऑक्साइड्स तो उतने हमें हमारे सिलेबस में नहीं पढ़ने होते, ठीक है। टोटल नाइट्रोजन के 6 ऑक्साइड्स पढ़े जाते हैं और जो मैं इससे पहले आपको ऑलरेडी पढ़ा भी चुकी हूँ 3 से 4 बार। ऑब्वियसली इस चैप्टर की बात नहीं कर रही हूँ, किसी ना किसी चैप्टर में मेरे को अच्छे से आ रहा है, इस ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन को मैं 3 से 4 बार पढ़ा चुकी हूँ और इनके बारे में मैं पूरी जानकारी भी दे चुकी हूँ तुम्हारे दिमाग के अंदर। जैसे पहला ऑक्साइड होता है N2O, दूसरा ऑक्साइड होता है NO, तीसरा ऑक्साइड होता है आपका N2O3, चौथा ऑक्साइड होता है NO2, पांचवा ऑक्साइड होता है N2O4 जो कि उसका डाइमर होता है। एक मिनट, एक मिनट रुको।
हम्म। और उसके बाद जो छठवां ऑक्साइड होता है, वो छठवां ऑक्साइड होता है एन टू ओ फाइव सबसे पहली चीज़ यहाँ से जो पूछी जाती है ऑक्सीडेशन नंबर का कैलकुलेशन नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, आपको ऑब्वियस है। सबसे पहली चीज़ आपको यहीं से यही पूछ लेता है। तो जो हमारा नॉर्मल तरीका है मैथमेटिक्स वाला कि टू एक्स बराबर ऐसा करके हम जो निकालते हैं, उस तरीके के हिसाब से इसका ऑक्सीडेशन नंबर आता है प्लस वन उस तरीके के हिसाब से इसका ऑक्सीडेशन नंबर आता है प्लस टू ठीक है, अगर उसी तरीके को फॉलो करूँ तो इसका आता है प्लस थ्री ठीक है, उसी तरीके को अगर फॉलो करूँ तो इसका आता है प्लस चार ठीक है, उसी तरीके को फॉलो करूँ वही मैथमेटिक्स वाले तो इसका भी आता है प्लस चार और एन टू ओ फाइव का आता है प्लस पाँच। मतलब यहाँ पे बेसिकली स्ट्रक्चर जैसी कोई झंझट हमको पालने की नहीं है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है यहाँ पे इनके कलर्स के बारे में और इनकी फ़िज़िकल स्टेट के बारे में, ठीक है, इनकी फ़िज़िकल स्टेट के बारे में। तो एक्चुअली यहाँ पे छः ऑक्साइड्स में से तीन ऑक्साइड्स गैस वाले होते हैं, तीन ऑक्साइड्स सॉलिड होते हैं, ठीक है। अब गैस कौन है और सॉलिड कौन है वो कैसे पता चलेगा? तो वो ऑब्वियसली याद रखना पड़ेगा, है ना। जो स्टार्टिंग के दो हैं एन टू ओ और एन ओ, ये दोनों गैस होती हैं। उसके बाद जो आपका एन ओ टू है ये भी गैस होती है। बस आप इतना याद रख लो कि कौन गैस होता है, तो ऑब्वियसली जो बच गया वो बची हुई चीज़ आपकी क्या होगी, सॉलिड होगी। एन टू ओ, एन ओ और N two N O two, ये तीनों की तीनों गैस होते हैं और जो तीन बच गए वो बचे हुए लोग क्या होते हैं, सॉलिड। उसके बाद आती है बातचीत उन गैसेस की या उन सॉलिड्स के कलर्स की। तो इसमें बस एक ही, दो ही चीज़ आपको याद रखनी है कि जो आपकी एन ओ टू गैस होती है ये होती है ब्राउन कलर की। जब भी आप कोई भी लैब में रिएक्शन करते हो और अगर वहाँ से ब्राउन गैस एलिमिनेट हो रही है, बाहर निकल रही है, तो आप ऐसा काफ़ी हद तक प्रिडिक्ट कर सकते हो कि अच्छा ये कौन सी गैस है, ये ब्राउन कलर की गैस है, ठीक है। और ऊपर में जो ये एन टू ओ थ्री है, एक इसका कलर याद करना पड़ता है कि ये जो सॉलिड है ये ब्लू कलर का है। बाकी के जितने भी हैं इनका कोई कलर नहीं होता, और जिनका कोई कलर नहीं होता है उनको हम लोग कहते हैं कलरलेस। तो ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है। ऑक्सीडेशन स्टेट तो निकाल ही सकते हो, Oxygen को माइनस टू लेकर नॉर्मल फॉर्मूले से। दूसरा कौन सा गैस है, छः में से तीन गैस है, तीन सॉलिड है, आप तीन गैसेस को याद रख लो, सॉलिड अपने आप बचे कुचे हो जाएँगे। कलर दो के ही याद रखने, एक ब्राउन और एक है ब्लू। अच्छा, उसके बाद ये पता होना चाहिए कि कौन एसिडिक है कौन बेसिक है, ये पता होना चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी है।
तो बेसिक कोई नहीं होता, याद रखना। नाइट्रोजन के जितने भी ऑक्साइड्स होते हैं, मैंने क्या लिखवाया था, नाइट्रोजन और फॉस्फोरस के ऑक्साइड एसिडिक होते हैं, एसिडिक ऑब्लिक न्यूट्रल लिख दो। कुछ ऑक्साइड्स एसिडिक भी हो सकते हैं, कुछ न्यूट्रल भी हो सकते हैं। तो बस इतना याद रखना है कि जो टॉप टू के लोग हैं, टॉप टू के लोग, ये टॉप टू वाले जो दोनों हैं, ये दोनों के दोनों न्यूट्रल हैं, ये दोनों के दोनों न्यूट्रल हैं। बाकी नीचे जितने भी बचे, ये चारों के चारों, ये चारों के चारों एसिडिक है। मतलब नाइट्रोजन का कोई भी ऑक्साइड कभी भी बेसिक नहीं होता, ठीक है। और एक और चीज़ है जो बहुत ज़्यादा फेमस होती है इसमें, वो होता है इनका स्ट्रक्चर। लास्ट ईयर तक जब महाराष्ट्र के बोर्ड एग्जाम्स में भी ये चीज़ सिलेबस में हुआ करती थी तो पेपर में बड़ा पूछा जाता था इसको कि अच्छा अच्छा बताओ जरा ये एन टू ओ का स्ट्रक्चर ड्रॉ करके, फलाने का स्ट्रक्चर ड्रॉ करके। स्ट्रक्चर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। तो स्ट्रक्चर से बहुत सारे सवाल भी आ जाते थे जे डबल ई वगैरह में कि इस फलाने स्ट्रक्चर में कितने सिग्मा बॉन्ड है, कितने पाई बॉन्ड है, इनका करेक्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्या है। तो स्ट्रक्चर्स के लिए मैं तुम्हें आज एक होमवर्क दे रही हूँ, जिन लोगों को अपना बोर्ड्स का टारगेट करना है उनके लिए नहीं, ठीक है, जिन लोगों को महाराष्ट्र बोर्ड का टारगेट करना है उनके लिए नहीं, जिनका अदर टारगेट है जे डबल ई वगैरह भी है, स्ट्रक्चर्स के लिए उनका आज एक होमवर्क है। वो क्या करें, एन सी ई आर टी को ओपन करें। एन सी ई आर टी में जब आप इस पर्टिकुलर क्लास ट्वेल्थ की N C E R T open करें, उसमें आप पेज नंबर 178 इसको ओपन करना, I think यही पेज नंबर है, वहाँ पे आपको इन छः के छः लोगों का लेविस डॉट स्ट्रक्चर बना हुआ है और उसका बाजू में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बना कर दिया है। उसके बाजू में आपको ये भी लिख कर दिया है कि वहाँ पर, अ, उनकी शेप क्या होगी, किसी की लीनियर, किसी की प्लेनर वगैरह वगैरह, ठीक है। उस पर्टिकुलर चीज़ को आप अपनी नोट्स कॉपी में ड्रॉ करें, उस लेविस डॉट स्ट्रक्चर को भी ड्रॉ करें, प्लस उसका जो साथ में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है उस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को भी वहाँ पे क्या कर लीजिए, ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। अब इससे क्योंकि सीधा सीधा सवाल पूछ लेगा कल को, which of the following option is correct, मतलब, मतलब एन ओ टू वगैरह में, ठीक है, कौन आप लोगों का क्या है, आप लोगों का करेक्ट स्ट्रक्चर है। कल को किसी का स्ट्रक्चर दे देगा और बोलेगा कि इसका correct resonating structure following options में से कौन है, तो उस स्ट्रक्चर के बेसिस पर ये सवाल पूछे जा सकते हैं। सीबीएसई बोर्ड का अगर टारगेट है तो उसमें तो डायरेक्ट बोर्ड एग्जाम्स में ये स्ट्रक्चर ड्रॉ करने को आ जाएँगे one one marks, two two marks के लिए। बाकी एक और चीज़ है तो I think सबको पता ही होगा, एक होती है लाफिंग गैस, है ना।
ये N2O इसी को हम लोग बेसिकली हमारी लाफिंग गैस कहते हैं। यही हम लोगों की क्या होती है, लाफिंग गैस होती है। एक लाफिंग गैस होती है, एक क्राइंग गैस भी होती है जिससे हम लोगों को आँसू निकलते हैं, ठीक है, तो ये पता होना चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़ आपको ये पता होना चाहिए कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स में से कौन सा ऑक्साइड पैरामैग्नेटिक है, कौन सा ऑक्साइड डायमैग्नेटिक है। इसका चार्ट भी मैं एक गुजरे ज़माने पहले में आपको बता चुकी हूँ, बट चलो फिर से रिपीट कर देते हैं। जो N two O five है, ये आखिरी वाला, ये एन टू ओ फाइव होता है आप लोगों का डायमैग्नेटिक। मैं पूरी स्पेलिंग नहीं लिख रही हूँ, ठीक है, बट ध्यान रखना ये क्या होता है, डायमैग्नेटिक, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन सीधा सीधा जे डबल ई में पूछे गए हैं ऑलरेडी कि which of the following oxide is paramagnetic, which of the following oxide is diamagnetic, ठीक है, ये आपको सीधा सीधा पूछा जाता है। तो सीधा सीधा पूछा जाने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कौन उसमें डायमैग्नेटिक है, कौन उसमें पैरामैग्नेटिक है। जब हमने केमिकल बॉन्डिंग पढ़ी थी तो उस केमिकल बॉन्डिंग में जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी थी, उस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में भी हमने इस चीज़ को पढ़ा था, बट फिर से रिपीट क्या जाता है, तो ध्यान से देखो, NO और NO2, NO मतलब आपका सेकंड नंबर वाला, ये पैरामैग्नेटिक होता है, ठीक है, और फोर्थ नंबर वाला ये आपका पैरामैग्नेटिक होता है। अब कई लोगों को लगता है कि क्योंकि NO2 paramagnetic है तो N2O4 basically क्या है, NO2 का डाइमर ही तो है वो, तो उन लोगों को ऐसा लगता है कि N2O4 को भी पैरामैग्नेटिक होना चाहिए, बट नहीं, N2O4 एक डायमैग्नेटिक है, ठीक है। N2O4 क्या है आप लोगों का, एक डायमैग्नेटिक है, ठीक है, ये ध्यान रखना। वो क्या है आप लोगों का, एक डायमैग्नेटिक स्पीशीज है। अब क्योंकि वो एक डायमैग्नेटिक स्पीशीज है तो उसमें गलती नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा जो अच्छा एनओ के बारे में तो मैं बता चुकी हूँ ना, खैर ठीक है। लाफिंग गैस, लाफिंग गैस के बारे में अगर हम बात करें तो लाफिंग गैस यानी कि N2O, ये पर्टिकुलर लाफिंग गैस आप लोगों की क्या है ये पता करो। N2O3 ये क्या है ये पता करो, ठीक है, ये सारी जानकारी आपको पता होनी चाहिए। तो N2O आपकी डायमैग्नेटिक है, ठीक है। अच्छा, N2O3 बच गई, N2O3 के बारे में भी जानकारी इकट्ठा कर लेते हैं कि वो क्या है। तो N2O3 यानी कि सी नंबर, तो NO2 कहाँ गया, अच्छा NO2 का तो मैं लिखवा चुकी हूँ पैरामैग्नेटिक, ठीक है। हम्म, हाँ, N2O3 ये भी क्या होता है, डायमैग्नेटिक। तो अगर तुम ऑब्जर्व करो कि कौन-कौन पैरामैग्नेटिक है, तो NO ये पैरामैग्नेटिक है, और कौन पैरामैग्नेटिक है, NO2 ये पैरामैग्नेटिक है, बाकी कोई पैरामैग्नेटिक नहीं है। तो सिंपल है याद रखने का तरीका, NO और NO2 को अगर मैं छोड़ दूं तो बाकी सब डायमैग्नेटिक, सिंपल। कौन डायमैग्नेटिक कौन पैरामैग्नेटिक, ये याद करने से बेटर है ये याद रखो कि छः में से कौन पैरामैग्नेटिक है और कौन डायमैग्नेटिक में से। बेटर है कि दो पैरामैग्नेटिक को याद रख लो, बस खत्म हो गई, ठीक है, वो बस खत्म हो गई कहानी। रही बात फॉस्फोरस के ऑक्साइड्स की, तो फॉस्फोरस भी ऑक्साइड्स बनाते हैं, जैसे पी फोर ओ टेन बनाता है, पी टू ओ फाइव बनाता है। फॉस्फोरस के भी ऑक्साइड्स एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, बट हमको फॉस्फोरस के ऑक्साइड्स को पढ़ने का नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आज का क्लास खत्म होता है कि Chemical Reactivity हमने सारे ग्रुप पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह की ऑक्साइड्स के रिस्पेक्ट में पढ़ ली और हाइड्राइड्स के रिस्पेक्ट में तो पहले ही पढ़कर बैठे थे। अभी जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी उसमें भी हम Chemical Reactivity ही पढ़ेंगे, लेकिन ग्रुप नंबर पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह की Chemical Reactivity हेलोजेंस के साथ, मतलब अगर ये कंपाउंड हेलोजेंस के साथ रिएक्ट करते तो क्या बनाते, ठीक है।